मार्केट से अगर आप बीस रुपये का चिप्स का पैकेट ख़रीदते हैं तो मुश्किल से उसमें दस चिप्स भी नहीं होते हैं। मगर आप उतने ही रुपए में ढेर सारे चिप्स घर पे आसानी से बना सकते हैं, वो भी बिना मशीन के और बिना आलू कटर के, एकदम ट्रेडिशनल वे में।
तो ये देखिए मैं चिप्स को इसमें डाल रही हूँ।
देखिए कितना परफेक्ट फ्राई होके निकला है। फ्राई होने के बाद भी ये बिल्कुल ऑयली नहीं लग रहा है। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे बिना फ्राई करके और फ्राई करने के बाद भी आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। ये सालों साल ख़राब नहीं होता है। वैसे ही ये क्रिस्पी और कुरकुरे बने रहते हैं। हेलो दोस्तों, मैं रश्मि और आपका स्वागत है Ray Kitchen में। और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो Subscribe Karein और Bell Icon को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक किलो आलू लिए हैं। इस recipe के लिए आप कोई भी क्वालिटी का आलू ले सकते हैं। कोशिश करें जो आप आलू लेंगे वो मीडियम साइज़ के हो या थोड़े बड़े साइज़ के हो, एकदम छोटे-छोटे साइज़ का आलू ना लें। तो आलू को मैंने अच्छे से वॉश करके पानी में ही रखा है। तो सबसे पहले इसका जो छिलका है उसे हम उतार लेंगे। छिलका उतारने के बाद आलू को हमें तुरंत ही पानी में रखना है, वो इसलिए क्योंकि आलू जो है तुरंत ही काले पड़ने लगते हैं। अगर आलू काले पड़ गए तो हमारे चिप्स जो है बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे आलू को छिलकर रेडी कर लिया है। इस छिलके से भी मैंने बहुत ही बढ़िया recipe बनाई थी जो कि मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर की है, बट आप में से किसी ने नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप इन छिलकों को फेंके नहीं। तो यहाँ पे मेरे पास इस तरह का स्लाइस कटर है, बट ज़रूरी नहीं कि सभी के घर में इस तरह का कटर अवेलेबल हो। बिना आलू कटर के भी हम अच्छे से स्लाइस कट करके ले सकते हैं और उतने ही पतले पतले, जितने पतले रहेंगे उतने जल्दी ये सूखेगा और उतने अच्छे इसके चिप्स जो है करारे और क्रिस्पी बनेंगे। और आप देख सकते हैं कितने पतले पतले स्लाइस कट किए हैं। और जैसे ही आलू को कट करके हो जाए, यहाँ पे मैंने एक बर्तन में पानी लिया है बहुत सारा, इसमें हम इसे डालते जाएंगे। इसे तुरंत ही पानी में डालना बहुत ज़रूरी है, वरना आलू के जो स्लाइसेस है वो काले पड़ने स्टार्ट हो जाएंगे। मैं आज आपको एक किलो आलू की चिप्स बता रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे आलू की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, यानी कि आप चार से पाँच किलो का भी बना सकते हैं। इस चिप्स की खासियत ये है कि आप इन्हें बनाकर साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। बरसात रहे, ठंडी का मौसम रहे, जब भी मन करे निकाले, फ्राई करें और इसे चाय के साथ मस्त इंजॉय कर सकते हैं। तो देखो बातों बातों में एक किलो आलू कट करके रेडी हो गया है और सारे आलू के जो स्लाइसेस हैं मैंने उन्हें यहाँ पे पानी में डाल दिया है। तो अब हम करेंगे कि इसे हम तीन बार अच्छे से पानी से वॉश करके लेंगे। और अभी आप देख सकते हैं कि पानी एकदम क्लीन और क्लियर नज़र आ रहा है। तो इसी तरह का पानी क्लीन होने तक इसे अच्छे से वॉश करना है, यानी कि इसका जो स्टार्च है सारा निकल गया है। तो यहाँ पे मैंने बड़े से बर्तन में बहुत सारा पानी लिया है।
अब आलू के जो चिप्स है वो एकदम सफ़ेद बने रहे और अच्छे से क्रिस्पी बने, उसके लिए यहाँ पे मैंने Alum लिया है, जिसे फिटकरी और इसे मराठी में तुलटी भी कहते हैं। इसे ना पानी क्लीन करने के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। इसमें काफ़ी सारा मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी होती है और इसका एक बड़ा फ़ायदा ये है कि आलू के चिप्स बनाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं तो जो आलू के चिप्स है वो करारे क्रिस्पी तो बनते ही, साथ ही में एकदम सफ़ेद भी बनते हैं। तो आप देखते होंगे मार्केट में जो चिप्स मिलते हैं कैसे वाइट होते हैं। नॉर्मली जब हम घर पे बनाते हैं तो उतने वाइट नहीं बनते। तो वाइट बनाने के लिए यहाँ पे मैंने इस Alum का इस्तेमाल किया है। तो इसे हम इस तरह से तोड़ कर ले लेंगे, थोड़ा सा क्रश करेंगे और इस पानी में डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो Alum वाला जो पानी है इसी में जो सारा आलू का चिप्स है इसे इसमें डाल देते हैं। और पानी इतना होना चाहिए जो आलू के स्लाइसेस है इस पानी में डूब जाने चाहिए पूरी तरह से। अब हम इसे बिल्कुल भी अभी हमें कुछ नहीं करना है, इसे पूरी रात के लिए इसी पानी में छोड़ देना है। तो इसलिए ये जो सारा प्रोसेस है इसे आप रात में ही करें, जैसे कि मैं रात में कर रही हूँ अभी। तो अब मैं इसे इसी तरह से Alum के पानी में छोड़ दूँगी और फिर अगला प्रोसेस मैं आपको कल सुबह बताती हूँ। तो सुबह हो गई है मामू, recipe बनाना शुरू करते हैं कि आप देख सकते हैं कि चिप्स पानी में थोड़े से कड़े हो गए हैं क्योंकि Alum के पानी में थे और इनका शेप भी बिल्कुल बरकरार है। तो चलिए अब फटाफट चिप्स बनाना शुरू करते हैं। तो अब हमें अगले प्रोसेस के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़े से भगोने में बहुत सारा पानी गर्म करने के लिए रखा है। तो पानी को सबसे पहले उबाल आने देते हैं। पानी में उबाल आ चुका है। अब हमें करना है कि इसमें हम नमक डालेंगे क्योंकि अब तक हमने नमक का इस्तेमाल नहीं किया है। जो हमारे चिप्स बनेंगे वो थोड़े से खाने में नमकीन होने चाहिए। तो यहाँ पे मैं नमक का इस्तेमाल करूँ। अगर आपको थोड़ा तीखापन चाहिए, यानी कि इसी समय आप इसमें लाल मिर्च पाउडर या फिर काली कुटी हुई मिर्च भी डाल सकते हैं, बट मैं नहीं डालूँ, मैं सिंपली नमकीन वाले बना रही हूँ, नमक वाले बना रही हूँ। अब करेंगे ये नमक वाले पानी में ये जो हमारे आलू के जो स्लाइसेस है उसे इस पानी से निकालेंगे और गर्म पानी में सिर्फ स्लाइसेस को डालेंगे। इसे बस इतना ही पकाना कि ये आसानी से टूटना चाहिए, बट मैश नहीं होना चाहिए। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। इसे बार बार हमें मिक्स नहीं करना है, चलाना नहीं है, इसे इसी तरह से पानी में छोड़ देना है और इसे सिर्फ हमें पचास परसेंट यानी कि फिफ्टी परसेंट ही पकाना है। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और आलू ट्रांसपेरेंट भी हो गए हैं। तो गैस को ऑफ कर देते हैं और पानी से आलू को अलग कर लेते हैं, यानी कि छान लेते हैं। अब पानी का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। तो यहाँ पे सारे आलू को मैंने निकाल लिया है। अब फाइनल बारी है जो कि है इसे सुखाने की। एक के ऊपर एक चिप्स को नहीं रखना है, हर चिप्स को एक दूसरे से दूरी दूरी पे रखना है, थोड़ा थोड़ा स्पेस छोड़ना है। मिनिमम इसे सूखने के लिए दो दिन लगते हैं अगर आप अच्छी धूप दिखा रहे हो तो, बट अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा अच्छी धूप नहीं आ रही है तो इसके लिए तीन से चार दिन भी लग सकते हैं। तो अब बिल्कुल भी इन्हें टच नहीं करना है, इसी तरह से धूप में हम इन्हें सूखने देते हैं। इनका साइज़ छोटा हो गया है, थोड़े से सिकुड़ के इस तरह से फोल्ड हो गए हैं। इसे मैं और एक दिन के लिए धूप दिखाऊंगी, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि ये कल कैसे लग रहे हैं।
और आप देख सकते हैं कि हमारे जो आलू के चिप्स है वो सारे सूख कर एकदम रेडी हो गए। इसके अंदर बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है और ये सूख कर एकदम सिकुड़ के इनका शेप भी अलग हो गया है, थोड़े से छोटे साइज़ के हो गए हैं। तो इससे ज़्यादा अब इसे धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसे मैं एक प्लेट में इकट्ठा कर लेती हूँ। आपको साउंड सुनाई दे रहा होगा, तो इसी तरह का साउंड आ रहा है, यानी कि एकदम परफेक्टली ड्राई हो गए हैं। तो आप चाहो तो इसी तरह से इन्हें कोई भी एयरटाइट कंटेनर में, पॉलीथीन में भरकर साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। और अगर आपको फ्राई किए हुए यानी कि तेल में तले हुए चिप्स नहीं पसंद है और आपके घर में ओवन है तो बिना तेल के भी इसे आप ओवन में बेक कर सकते हैं। तो अभी आपको इनका कलर एकदम ऐसा लग रहा होगा कि ये वाइट नहीं है, येलोइश कलर के लगे हैं, बट जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तब ये पूरी तरह से वाइट हो जाएंगे। तो तेल यहाँ पे गर्म हो चुका है। नॉर्मली जैसे पापड़ तलने के लिए हम तेल को गर्म करते हैं उसी तरह का तेल का टेम्परेचर हमें चाहिए। आज को हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और एक समय में आपको जितने चिप्स फ्राई करने उतने आप इसमें डाल सकते हैं। तेल में जाते आप देख सकते हैं कि चिप्स एकदम से खुल गया है और अच्छे से फ्राई भी होने लगा है। इसे फ्राई होने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है, ज़्यादा टाइम लगाएंगे तो ये जलना स्टार्ट हो जाएगा। तो तुरंत ही इसे हमें निकालना है। देखिए कितना अच्छा वाइट कलर इसके ऊपर आ गया है और फूल कर इसका साइज़ भी दो गुना हो गया है। तो इसे अब टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं। उसी तरह से हम बाकी के भी चिप्स फ्राई कर लेंगे। जितने आपको खाने हैं उतने आप चिप्स फ्राई कर सकते हैं। तो अभी आप प्लेट में देख सकते हैं यहाँ पे जो है बिना फ्राई किए हुए चिप्स है और दूसरे प्लेट में मैंने फ्राई करके चिप्स को रेडी कर लिए हैं। इस चिप्स की खासियत ये है कि आप बिना तले भी इसे स्टोर करके रख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। और आप चाहो तो इस तरह से फ्राई करके भी किसी भी एयरटाइट कंटेनर में भरकर इसे स्टोर करके रख सकते हैं। फ्राई करने के बाद भी आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर बिल्कुल भी ऑयल नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि ये जो चिप्स है ये बिल्कुल भी ऑयल को सोखते नहीं हैं। देखिए एकदम वाइट बने हैं क्योंकि हमने इसमें Alum यानी कि फिटकरी का इस्तेमाल किया था। मैं इसे तोड़कर भी बताती हूँ। देखिए कितने क्रिस्पी और क्रंची बने हैं। खा के भी बताती हूँ,
हम्म।
है ना एकदम क्रिस्पी। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर डालकर, थोड़ा सा काली मिर्च डालकर इसे हल्का सा तीखा वर्जन भी बना सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीके से बने वाले चिप्स है, तो आप इन चिप्स को ज़रूर बनाएं और बताएं कैसे बने थे।